Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज मैंने ये साड़ी पहनी है। एक्चुअली मैं एक हॉल वीडियो शूट कर रही थी, ये साड़ी मैंने उसी के लिए पहनी है। बहुत ही प्यारी साड़ी है, बहुत लाइट वेट है। तो मैंने सोचा कि आज इसे पहन कर ही वीडियो बनाते हैं, तो मैं पहने बैठी हूँ। ये मैंने झुमके भी पहन लिए थे। ये मेरी मम्मी की चूड़ियाँ, जो मम्मी मम्मी की नहीं मेरी चूड़ियाँ हैं, मम्मी मेरे लिए लाई थी। मेरी मम्मी जब आई थी मायके से तब, तो मैंने सोचा चलो आज ऐसे पहन लेते हैं। और कोई मेल नहीं है इसका, ये ब्लाउज नहीं है, ये इयरिंग इससे मैच नहीं है, बट ये ग्रीन चूड़ियाँ भी इससे मैच नहीं है, लेकिन मैंने सब मिक्स मैच करके पहन लिया है। कभी कभी ऐसे ही पहनो ना तो अच्छा लगता है। तो मैं हो गई हूँ तैयार वीडियो बनाने के लिए। तो वीडियो बनाऊंगी, उसके बाद फिर मैं ब्लॉग शूट करूँगी। और अभी क्या है, आद्या गई है स्कूल, हस्बैंड गए हैं अपने स्कूल और मैं हूँ घर पे। किचन पूरा फैला पड़ा हुआ है, अभी मुझे उसे समेटना है। और आजकल दिल नहीं कर रहा है वीडियो वगैरह बनाने का, पता है क्यों? क्योंकि यार ऐसा लगता है कि जल्दी जल्दी घर साफ हो जाए या फिर जल्दी जल्दी से घर शिफ्ट हो जाए, यही सब चीज़ें लगी हुई हैं माइंड में। मतलब ऐसा लग रहा है कि पैकिंग शुरू कर दूं, क्योंकि सफाई करने से अच्छा है कि साफ़ कर करके पैक कर दूं, क्योंकि उनको दोबारा वही रखने के रखने से अच्छा है कि उनको पैक करूं। अगर मैं वैसे ही रख दूंगी तो सारी चीज़ें फिर से डस्ट आ जाएगी, दो महीने बाद या तीन महीने बाद फिर मुझे साफ़ करनी पड़ेंगी शिफ्ट करने के लिए। तो अभी टाइम है शिफ्टिंग में बहुत, लेकिन फिर भी अब सफाई हो जा रही है तो भी सामान पैक ही हो जाए, क्योंकि उनको निकालना तो है नहीं। वैसे भी सब चीज़ें घुसी रखी हुई हैं, निकलती हैं नहीं, यहाँ तक कपड़े तक नहीं निकलते हैं। मतलब मुझे ना पहनने के लिए, मैच करने के लिए ब्लाउज, साड़ी या फिर कोई भी सूट वगैरह पहनने का मन करता है कि चलो इस फेस्टिवल पे कुछ वो वाला पहनेंगे, तो वो मिलता ही नहीं है। पता नहीं वो बाद में मिलता है जब कभी मैं कोई ट्रॉली वगैरह खोल देती हूँ। उस साइड में जो ट्रॉली रखी है ये, हाँ दिखाऊँ, ये देखो ये रखी है ये ट्रॉली और ये बैग, इनमें कपड़े भरे पड़े हैं, लेकिन जब इनको खोलो तो मन करता है कि ये भी पहनेंगे ये भी पहनेंगे। अगर मैं चार जोड़ी निकाल दूँ इससे तो उनका नंबर लगता ही नहीं है। ऐसा लगता है कि चलो रख दो, अभी नहीं पहन रहे हैं, गंदा हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, तो वो भी रख जाता है। पता नहीं कब नंबर आएंगे और कब ऐसे कायदे से लगे होंगे अलमारियों में, मैं चूज करूंगी कि भैया ये वाला पहनना है तो निकाल लो। तो ऐसा तो अभी होने वाला नहीं है, क्योंकि हमारा घर आया है वो जो पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो पा रहा है किसी रीज़न की वजह से। तो जैसा है हम लोग वैसे ही काम चलाएंगे, देखते हैं जैसी ईश्वर की मर्जी वैसे ही होगा। तो चलिए व्लॉग को शुरू करते हैं। और मैं ये अपना जो गेटअप है मैं इसी गेटअप के साथ में वीडियो स्टार्ट कर लेती हूँ और फिर मैं अभी चेंज करूँगी और घर में अपने काम शुरू करूँगी। ठीक है, वैसे है बहुत लाइट वेट, सारा दिन पहन के रख रख सकती हूँ मैं, बट अभी नहीं है बिल्कुल ना पीको फॉल और ना ही इसका ब्लाउज सिला है, तो फिर क्यों ऐसे पहन के बर्बाद करूँ साड़ी को, है ना, बिल्कुल नई नई कोरी कोरी साड़ी। तो चलिए आज के ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। मेरी प्यारी प्यारी सहेलियों, अगर आप मुझे पहली बार देख रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को हिट करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और प्लीज़ प्लीज़ जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करिएगा, मुझे हंड्रेड के तक पहुंचा दीजिएगा। रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करिएगा <laughs> मुझे। चलो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज़ आज है धनतेरस। जब आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप सभी को धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। वैसे क्या-क्या खरीद रहे हो इस बार धनतेरस पे, मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा। मैंने भी कुछ सोचा है, देखती हूँ आज जाऊँगी मार्केट में क्या लेकर आती हूँ वो मैं अपने अगले वीडियो में दिखाऊंगी, क्योंकि इसके बाद आपको मेरा धनतेरस वाला ही वीडियो मिलेगा, क्योंकि काफ़ी दिन से मैं वीडियो बना भी नहीं रही थी। तो मैं यहाँ पे फटाफट से अपने काम सारे निपटा ले रही हूँ और उसके बाद मैं एक रेसिपी आज आज आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी जो कि बहुत ईजी है और आप स्नैक के रूप में दिवाली पर बना सकते हैं, तो ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। अभी मैं ना ये बर्तन धुल के रख रही हूँ सुबह के सारे। ये काम करने के बाद मैं फ्री हो जाऊँगी, मेरा किचन वगैरह भी साफ़ एकदम हो जाएगा, तो मैं वो रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। तो गाइज़ दिवाली पे वैसे बहुत सारे चीज़ें बनाई जाती हैं, मैंने ज़्यादा कुछ भी बनाया ही नहीं है क्योंकि मैं सोच रही हूँ मैं बाद में बनाऊँगी, अभी नहीं बना रही हूँ। अभी क्यों नहीं बना रही हूँ वो भी आपको मेरे कल वाले वीडियो में देखने को मिल जाएगा। दिवाली की सफाई ऑलमोस्ट सभी की हो चुकी होगी, मेरी तो रोज़ डेली चलती रहती है। साफ़ करने के लिए मुझे पूरा घर उथल पुथल करना पड़ेगा, इसलिए वो मेरा डीप क्लीन वाला नहीं हुआ है, वो अब शिफ्टिंग में ही होगा।
हे गाइस, तो अभी मैं थोड़ा सा फ्री हुई थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ में अपनी कुछ शॉपिंग शेयर करती हूँ। आपको पता ही है कुछ ना कुछ तो ज़रूरत बनी रहती है लाइफ में, तो मैंने अपनी ज़रूरत की कुछ चीज़ें हैं जो अमेज़न से ली हैं वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। तो ये वीडियो जो है ब्यूटी से रिलेटेड है और इसमें मैंने कुछ ब्यूटी प्रोडक्ट और कुछ ज़रूरत का सामान वो मैंने अमेज़न से ऑर्डर लगाया है। और गाइज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, अमेज़न पे GreatIndianFestivalSale जो है वो लाइव है, तो आप जाकर इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। गाइस अमेज़न पे चल रही है GreatIndianFestivalSale जो कि लाइव है, आप इसका फ़ायदा उठाइएगा। यहाँ पर आपको 50 टू 80% ऑफ मिलेगा on top fashion and beauty brand पर, और 150 100 plus top brand, great prices and unbeatable deals on 50 K plus unique style आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। Get free delivery on first order, 30 day easy return, pay on delivery and extra 10% cashback on fashion and beauty पे। सो गाइज आप लोग जाइएगा, यहाँ के जो ऑफर हैं उसका फ़ायदा उठाइएगा और इन सारी चीज़ों को खरीद सकते हैं और अपनी दिवाली है वो बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या-क्या चीज़ें ली हैं। सो गाइज मेरा पहला प्रोडक्ट है वो है ये, मैंने एक माथा पट्टी हेयरबैंड मंगाया है। मेरे पास ऑलरेडी माथा पट्टी थी, लेकिन मुझे उसको इस्तेमाल करते करते मतलब बोर हो रही थी, मैं दूसरा कुछ मंगाते हैं तो मैंने ये मंगाया है। ये ना बहुत काम आएगा जब आप फेस्टिवल में कोई भी अच्छा सा ड्रेस साड़ी वगैरह पहनेंगे, बाल खोल के और आगे की तरफ से लट लटका के या फिर राउंड करके जब इसे पहनेंगे ना तो बहुत प्यारा लगेगा। अभी तो मैंने एकदम फ्लैट किया हुआ है तो ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन ये बहुत सस्ता है और बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये बहुत ही अच्छे से बंधा हुआ है, देख सकते हो तार से बंधा हुआ है, तो ये निकलने के कोई चांसेस नहीं है। इसको मैं भी इस्तेमाल कर सकती हूँ, मेरी बेटी आध्या है वो भी इस्तेमाल में ला सकती है। बहुत ही अच्छा है। क्वालिटी की बात करूँ तो बहुत अच्छी है, पैकेजिंग की बात करूँ तो बहुत अच्छे से आई थी इस पन्नी में और इसके बाद इस पन्नी में और फिर इसके बाद इस डब्बे के अंदर और फिर अमेज़न के पैकेट में ये मुझे है वो रिसीव हुआ था। नेक्स्ट मैंने ये मंगाया है, ये मम्मा अर्थ की ल्यूमी क्रीम। आ, ये है Mamaearth vitamin C daily glow lumi lumi cream, जो कि मुझे बहुत दिन से मन था लेने का, इसे मंगाया है। और आज गाइस इतनी बड़ी है ये, थोड़ी सी कॉस्टली ज़रूर रहती है ये, लेकिन हाँ अच्छी है। मैंने थोड़ा सा इसे इस्तेमाल भी किया था, बहुत प्यारी है। तो गाइज़ और मैंने मंगाया हुआ है ये एक कॉम्पैक्ट पाउडर, जो कि मैं रेगुलर में जब भी जाती हूँ कहीं पर इसे ही यूज करती हूँ। ये मम्मा अर्थ का कॉम्पैक्ट पाउडर है, ये है Mamaearth glow oil control compact, ये विटामिन सी एंड Turmeric में है। एंड गाइज़ ये मुझे बहुत सूट करता है। मैं फाउंडेशन नहीं यूज़ करती हूँ, मैं अक्सर यही यूज़ करती हूँ और बहुत टाइम से मैं इसे मंगाना चाह रही थी क्योंकि मेरा ख़त्म हो गया था, बिल्कुल ख़त्म हो गया, लास्ट लास्ट तक मैं उसे पोस पोस के लगा रही थी। ये देखिए कितना अच्छा है, ये देखिए इसके साथ भी आपको ये मिरर भी मिल जाता है, ये एक स्पंज मिल जाता है और ये आपका प्रोडक्ट मिल जाता है। तो बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। अब ये मैं नया वाला यूज़ करूँगी क्योंकि पुराना वाला जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, एकदम साफ हो गया उसका डब्बा। तो मैंने एक ये मंगाया है। नेक्स्ट मैंने मंगाई है अपने लिए एक मैक्सी, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। मैंने ये सोचा नहीं था कि इतनी ज़्यादा अच्छी होगी। तो गाइस पहले आप ये देख सकते हैं, इसमें बहुत सारे कलर मिल जाएंगे आपको, बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे है ये। एंड आपको ये कहीं से मैक्सी लग रही है, ऐसा लग रहा है ना कुर्ता हो, तो ये मैक्सी गाउन है जो कि लाइक के यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी दी गई हुई है हल्के से, ये मिरर लगे हुए हैं जो आर्टिफिशियल वाले होते हैं वो। तो गाइज ये इस तरीके की है, ये देखिए ये है मैक्सी, देखो कितनी ढील ढाली है। तो मैंने इसको ना अपने डेली पहनने के लिए मंगाई है। इसका फैब्रिक की बात करूँ तो प्योर प्योर कॉटन फैब्रिक है, आप इसे ज़रूर खरीदिएगा, मैं हाईली रिकमेंड करूँगी अगर आप मैक्सी रात को पहनना पसंद करते हैं तो। तो मैंने ले ली क्योंकि बहुत टाइम से मेरे पास नहीं थी, मतलब कब से मैं काफ़ी टाइम पहले मैंने ख़रीदी थी मैक्सी, जब दक्ष हुआ था, चार साल हो गया तब, मतलब मैंने मैक्सी तब से नहीं खरीदी है, मैं मतलब नहीं पहनती हूँ। तो ये है, मैंने आपको ट्राई ऑन हॉल में भी दिखाया कि कैसी लग रही है, तो ये भी बहुत ही अच्छी है। मैंने लिया है अपने लिए वैली, आपको याद है ना पिछले वीडियो मैंने दिखाई थी वैली, तो मैंने ना बदलवा ली, दूसरी मंगवा ली है, तो वो है ये। इसी ब्रांड की मैं पहले पहन चुकी हूँ, लेकिन ये थोड़ी अब हील में है, हल्की सी हील बढ़ बढ़ गई है इसकी। इसमें चौबीस नंबर लिखा हुआ है, मुझे नाइन you के आता है।
ये है इसकी डिज़ाइन, ये कलर ही मैं पहन चुकी हूँ और पहन भी रही हूँ, अभी मेरा पुरानी वाली रखी हुई है और ये कलर ही मेरे पैरों पे बहुत ज़्यादा सूट करता है, इसलिए मैंने ये फिर से ली है। एंड देख सकते हो क्वालिटी इसकी बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी। तो मैंने ये फिर से मंगाई है, बहुत ही अच्छी लगी, तो एक मैंने ये लिया है। और गाइस नेक्स्ट मैंने लिया है एक ये बैग, मैं आपको उसे दिखाती हूँ। अभी मैंने इसे ओपन नहीं किया था, ये मुझे आज ही रिसीव हुआ है। मैं इंतज़ार कर रही थी सारी चीज़ें मिल जाए फिर मैं आप लोगों को दिखाऊँ। सो गाइस ये एक मैंने बैग मंगाया है, लावी का है एंड ये Lavie Sport का ये बैग एक मैंने दोबारा मंगाया है, एक बार और मैं मंगा चुकी हूँ इसी ब्रांड का बैग। I think इतना ही बड़ा मंगाया था मैंने, वो वो मैंने मंगाया था अपनी सासू माँ के लिए। तो जब वो वो आई थी तब मैंने उनको दे दिया था नया बैग जो मैंने स्पेशली उन्हीं के लिए मंगाया था। अब मुझे भी मतलब मुझे क्या, मेरे हस्बैंड को कहीं जाने आने के लिए सामान रखने के लिए छोटा बैग चाहिए था। मेरे पास ऑलरेडी ट्रॉली बैग है, तो मैंने ये वाला मंगाया फिर उनके लिए, क्योंकि उनको भी ऐसा ही कुछ चाहिए था, इसी ब्रांड का ही, अच्छा ब्रांड का है ये। तो यहाँ पे ये देखिए स्टैंड मिल जाते हैं, कहीं पे भी रखोगे तो बैग आपका गंदा नहीं होगा। और इसमें कोई भी व्हील नहीं है, इसमें व्हील नहीं दी गई है, है ना। और जो मैंने अपनी सासू माँ को दिया था उसमें व्हील लगी हुई थी, वो खींच सकती हैं तो आराम रहता है उससे। ये रहा वो बैग, इसमें यहाँ पे साइड में चैन मिल जाती है। स्पेस देख सकते हो आप, बहुत ज़्यादा है, क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। एक बाहर की तरफ जिप मिल जाती है, एक ये अंदर की तरफ जिप मिल जाती है। और ये देखिए, आप इसको नई तय लगा के रखना तो इसकी ये दफ्ती इसी में अटैच है, दफ्ती क्या कार्डबोर्ड जैसा कुछ है, तो इसको ऐसे बंद करके रख सकते हो और जब जाना हो तो ऐसे लगा लो। ये देखो कितना सारा स्पेस आ जाता है, तो बहुत ही अच्छा है, आप इसे ले सकते हो। और इसमें लिखा हुआ है दो साल की इसकी वारंटी है, तो बहुत ही अच्छी बात है कि इसे वारंटी के साथ में मिल रहा है। सो गाइस बस यही थी मेरी शॉपिंग। अगर आपको इनमें से कुछ भी खरीदना है तो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पे आपको ये सारे प्रोडक्ट एक साथ देखने को मिल जाएंगे। एम एच एस हॉल का लिंक है, वहाँ पे क्लिक करेंगे सभी एक साथ आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ज़रूर ज़रूर जाके चेकआउट करना मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स। चलिए ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं।
और गाइज आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जब भी मैं कोई हॉल वीडियो शेयर किया करूँ व्लॉग में तो उससे ज़रूर देखा करें और मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक किया करें, क्योंकि उसी में आपको सारे प्रोडक्ट की लिंक मिल जाती है। नहीं तो आप फिर आने वाले वीडियोज़ में जब मैं उसे पहनती हूँ या कुछ दिखाती हूँ तो आप लोग लिंक्स मांगते हो। तो यहाँ पर मैं स्नैक्स की Recipe है वो शेयर कर रही हूँ। ये मैंने मूँगफली के दाने लिए हैं, काफ़ी हैं, करीबन होंगे ढाई सौ ग्राम तो होंगे या फिर उससे थोड़े कम ही होंगे। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा ऑयल लिया है, आप घी ले सकते हो, आप ज़्यादा ऑयल डालकर इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो। बस मैं इसको सिर्फ सौटे कर रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा ऑयल वाला नहीं चाहिए, बस इसको भूनना है, इसका कच्चापन है वो बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, थोड़े हल्के ब्राउन हो जाने चाहिए, एकदम ब्लैक नहीं करना है। और इसे लो टू मीडियम फ्लेम में ही भूनना है, नहीं तो फिर ये पके पक जाएंगे, काले काले हो जाएंगे
और ये कच्चे रहेंगे अंदर से, इसलिए ये अच्छे से इसको भूनना है। बहुत से लोग इसे सिंगदाना भी बोलते हैं, हम लोग इसे मूंगफली के दाने बोलते हैं, तो पीनट्स इंग्लिश में बोलते हैं। तो इनको लेना है आपको, इस तरीके से भूनना है। मैंने छिक्कल वाला ही लिया है, आप चाहो तो बिना छिक्कल वाला भी ले सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। तो इनको मुझे भूनना है, करीबन 10 से 15 मिनट मुझे इन, इनको भूनने में लगा था, क्योंकि मैंने बहुत स्लो आंच में इनको भूना था ताकि ये डार्क ना हो और पक जाए। इनको भून लेने के बाद आप इसको चेक करके देखेंगे, थोड़ी देर ठंडा होने देंगे और उसके बाद चेक करेंगे तो ये थोड़े करारे से लगने लगेंगे। जब कंचली चलाओगे ना तभी इसमें आवाज़ आने लगेगी। फिर आपको क्या करना है, एक बड़ा सा कोई बाउल या बर्तन या फिर कोई भी ये बड़ा चीज़ ले लीजिए, कंटेनर भी ले सकते हो, उसमें आपको डालना है और ये जो मसाले हैं वो ऐड करने हैं। मैंने सादा नमक लिया है, लाल मिर्ची पाउडर लिया है, थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर लिया है और गाइस इसमें मैंने डालूंगी चाट मसाला और इसमें डालूंगी थोड़ा सा काला नमक। काला नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें थोड़ा सा मैं गरम मसाला ऐड कर दूंगी, वो भी बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। और साथ ही साथ आमचूर पाउडर वो ज़रूर ऐड करिएगा, वो दिखाना भूल गई। इन सारे मसालों को मैंने इस प्लेट में निकाल लिया था। मैंने अभी बहुत ही कम क्वांटिटी में निकाला है, जितना मैंने भी दिखाया है ना निकाला हुआ, उसका डबल, मैंने उसका दोगुना मैंने इसमें ऐड किया था, तब इसमें मसाला अच्छे से चढ़ गया था। तो इस तरीके से प्लेट लगाकर मैंने शेक कर दिया है और आप देख सकते हो पीनट्स में बहुत अच्छे से मसाले चढ़ गए हैं। आपको मैं दिखाती हूँ। अब बस थोड़ी देर के लिए और इनको खुला छोड़ दीजिएगा, ठंडा होने दीजिएगा, ढक के नहीं रखना है। उसके बाद बिल्कुल ठंडे हो जाए ना, फिर आप चाय के साथ में इनको खा सकते हो और अपने एक एयर टाइट कंटेनर में इसको पैक करके रख सकते हो। तो अब मैंने तो इतने ही बनाए हैं, आप और भी बना सकते हो। फिर क्या है, दक्ष को नहलाया, उसके बाद उसको मैंने मालिश कर रही थी और दोपहर में फिर ये मालिश कराने के बाद सो गया। आजकल बड़े ही नखरे हो गए दक्ष के, पता नहीं कैमरा लगाते ही अपने फेस को छुपाता है, समझ में नहीं आता, वो कैमरे में नहीं आना चाहता है। उसको ये लगता है मम्मी मेरी शिकायत करती है कि मैं स्कूल नहीं जाता हूँ और मेरी ये शिकायत करती है कि मैं बहुत गंदा बच्चा हूँ, इसलिए वो नहीं आता है और मुझसे बार बार नमस्ते करवाती है। <laughs> बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, तो उसको ये सब कुछ फील होता है, इसलिए वो अपने आप को छुपा रहा है आप लोगों से। एंड यहाँ पे मैं उसकी अच्छे से मालिश कर दूंगी। उसके पैरों में आजकल बड़ा दर्द रहता है, बहुत उछलने कूदने लगा है ना, बहुत भागता रहता है सारा दिन, इसीलिए उसके पैर में दर्द होता है। फिर मैंने दोपहर में मैं भी थोड़ी देर के लिए सो गई थी। सीधे मैं उठी हूँ शाम को। जब मैं शाम को उठी थी चाय वगैरह बनाई थी और उसके बाद खाना बनाने की तैयारी भी कर दी। तो मैं बाहर जब निकली तो देखा बहुत सारे घरों में लाइटें लग चुकी हैं दिवाली की।
आप लोग घर में दीपावली की लाइटें लगी कि नहीं? हमारे यहाँ पर भी लग गई हैं जहाँ मैं रह रही हूँ किराए पे। मैं आपको कल दिखाऊंगी कि हमारे यहाँ की कैसी लगी है। आज तो नहीं लगी थी, लेकिन कल वाले वीडियो में दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैं जूम कर करके आपको दिखा रही थी कि देखो किस तरीके से जगमग जगमग सी लाइटिंग हो रखी है। सामने जो पेड़ के पीछे एक घर दिख रहा है ना, वहाँ पर तो गृह प्रवेश हुआ है, इस वजह से उस घर में लाइट लगी हुई है और बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत सारे घरों, घर, नए नए घरों के गृह प्रवेश हो रहे हैं। बस यही सोच रही मेरे घर का गृह प्रवेश क्यों नहीं हो रहा है अभी तक, मुहूर्त ही नहीं आया। सबका मुहूर्त निकला, मेरा ही मुहूर्त क्यों नहीं निकला, मुझे खुद समझ में नहीं आया। अब क्या कर सकते हैं, ईश्वर की मर्जी है। ईश्वर चाहता ही नहीं है कि 2023 में हम लोग अपने नए घर में जाएं। तो ये देखिए आसपास की सारी लाइटिंग मैंने दिखा दी है। कल मैं दिखाऊंगी अपने घर की, यहाँ अपने घर की क्या बोलूँ, ये रेंटेड हाउस की लाइटिंग जो कि मकान मालिक ने करवाई है। यहाँ पे मैं अंदर आई तो बच्चे अपना पढ़ाई में लगे थे। दक्ष भी अपनी बुक्स लेके बैठा था। ये का ऑल इन वन बुक है, बहुत काम की है। इसमें फ्रूट्स नेम, छोटा बड़ा ए बी सी डी बहुत कुछ, ये बॉडी नेम्स, बॉडी नेम्स तो वो बहुत अच्छे से पहचानने लगा है। उससे बोलो तो कहेगा। एंड जैसा कि मैंने बताया, कैमरा जैसे ही दिखाओ उसको, उसको चिढ़ होती है। ये देखो, मैं अभी बुक फेंक दी थी उस टाइम, अभी ये फिर से गुस्सा हो रहा है तो मैंने नहीं दिखाया। ये आद्या ने क्ले से बनाया हुआ है टेडी, कैसा लग रहा बताओ। मैं अभी गई थी पिछले कुछ दिनों पहले मार्केट, तो मैं उसके लिए क्ले लेकर आई थी, तो उसने ये क्ले से ये टेडी बनाया है, है ना, बहुत ही क्यूट। वो बहुत क्रिएटिव है आद्या, बहुत अच्छी चीज़ें ये करती है। वो यूट्यूब से, मोबाइल से, टीवी में देखकर अच्छी चीज़ें सीखती है। सर्दियां शुरू हो चुकी है तो मैंने अपने भगवान जी को, सभी को ऊनी कपड़े भी पहना दिए हैं। तो गाइज़ ये था आज का मेरा वीडियो। आई होप आपको पसंद आया होगा। और अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नया हो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। हैप्पी धनतेरस।